हेलो जी मैं हूँ सनीता और आप देख रहे हैं सनीता कॉर्नर तो बात करते हैं हम नए वीडियो के बारे में जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ मेरा ये वाला वीडियो है टिकोमा के उपर तो मैंने पिछली बार आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था वो था औरेंज करर का टिकोमा लेकिन जो आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ये है मेरा प्यार आसा येलो करर का टिकोमा और ये मैं तीस रुपे का पौदा लेके आई थी मेरे प्रणे वाले फ्लैट में धूप कम आते थी तो इसमें फूल भी कम आते थे ।ब यह वाले फ्लैट मे एक तम टॉप पे ढूप जी के दर्शन बहुतँ अच्छे से होते हैं destac अध Sven थी ब्हूंबध के दूप डूप रहती है gap बर भर के गुच्छों में फूल आ रहे हैं, जब से गर्मिय शुरू हो इस में तो देख के बहुत अच्छा लगता है, आपने जो पौदे लगाए हैं, वो अच्छे से पनप रहे हैं, यह देखे, यह मेरे के 12 चौह्छा इंच के घंबलों मैंने सब में शिफ्ट कर दिया और में इसमें मेरे कोई hard and fast rule नहीं है बागवनी में मैं अपना आराम से इन को देखवाल करती हूं को बहुत ज्यादा भी इनके साथ नहीं लगी रहती हैं यह है कि समय समय पर गुडाई करते रहना चाहिए खाद में तो मैं वर्मी कंपोस्ट और नीम खली ही डालती हूं यह यह तो यह हूँ इसमें फूल पूल बहुत आते हैं डेली फूल आते हैं इसमें ट॰मपय टाइब क hem bağत सुन्दर फूल आते हैं इसमें यह देखे कीडी नहीं ही से एकड़े dwarka में रोड के किणारे लगे हूं यह भी ख़र लीया भी तो यह भी बहुत nurga visit phiếu से भर जाता है एकदम से बाहर तो जब सड़के किनारी ये लगा रहता है तो इतना इसमें फूल होते हैं कि पत्ते भी कई पर नजर नहीं आते तो बहुत ही सुन्दर ये तीन कलर में आता है मेरे पास औरेंज और येलो है मेरे पास परपल कलर में भी था लेकिन फूल बहुत जहार कर रहे हैं तो यह बहुत ही लगाना आसान है पौदा नौर्वन मिट्टी में लगाई है इसमें खाद डालिए वर्मी कंपोस्ट अनीम कर लिए और आप देखिए आपको कितना अच्छा इसका मिलता है रेजल्ट तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बैल बुटन दबाना न भूलें ताकि आने वाला वीडियो आप तक पहुंचे थैंक्यू सो मच